एक और विशे जो काफी समवेदनशील है, मगर उस पर बहुत चर्चा नहीं होती है, वह है अनौपचारिक रिष्टे जो इस सुन्दर उम्र में होते हैं, जिसमें हम हैं, अपने बारे में थोड़ी अच्छी बाते कहनी थी, आजकर लोग शारिरिक संबंद बनाते हैं, लेकिन इन रिष्टों में जादा भावना ही नहीं होती, हम इस विशे पर आपकी राए जानना जाते हैं, अगर लोग अपनी मर्जी से ऐसे रिष्टे बनाते हैं, तो क्या ये सही है, या ये क्या है? क्या मैं एक चुटकुला सुना सकता हूँ? उन्हों ने तलाक की अरजी दे दी, जज ने तलाक की अरजी देखी, वो एक अच्छी परिवारिक मित्र भी थी, तो उसने उन्हें बुला कर पूछा, आप अपने पती को तलाक क्यूं देना चाहती हैं? वो इतना प्यारा अदमी है, आप उसे तलाक क्यूं देना चाहती ह आप किस आधार पर उसे तलाग दे रहे हैं। वो बोली, वो मेरे साथ वफादार नहीं रहे। वो मुझे धोका देते रहे हैं। आप इस नतीजे पर कैसे पहुँची। आपने कल ही शादी की पचासवी वर्षगांठ मनाई थी। कल तक तो आप ठीक थी। फिर क्या हो गया। मुझे बीते दिनों की बहुत याद आ रही थी। तो मैंने फोटो एल्बम पलटना शुरू किया। फिर मैंने देखा कि मेरे पाँच बच्चों में कोई भी उनके जैसा नहीं दिखता। दिखिए अभी क्या आपको याद है कि 10 पीड़ी पहले आपकी दादी की दादी की दादी की दादी कैसी दिखती थी। नहीं, मगर उनकी नाक अभी आपके चेहरे पर मौजूद है। आपके शरीर को याद है, हाँ या ना। आपके शरीर को लाखों साल पहले आपके पूरवजों की तवचा का रंग भी याद है, अभी तक, वो भूला नहीं है। तो जिसे आप मेरा शरीर कह रहे हैं, वो यादों का एक बहुत बड़ा संग्र है, है न? आपके दिमाग में मौजूद यादाश्ट बहुत कम है आपके शरीर में मौजूद यादाश्ट उसमें क्रमिक विकास की यादे है जेनिटिक यादे हैं कर्म की यादे है व्यक्त और अव्यक्त स्तर की यादे है धेर सारी यादे है आपको लगता है कि अभी आपको चलना आता है लेकिन ऐसा सिर्फ इसलिए है क्योंकि आपके शरीर ने वो यादास्त बनाई है अगर आपका शरीर उसे भूल जाए तो आप चल नहीं पाएंगे इतनी यादें आप जो छोटी से छोटी चीज़ करते हैं आप जानते हैं कि क्या खाना है क्या नहीं खाना है उसे मूँ में डालना है कान में नहीं ये सुनने में अजीब लगता है लेकिन आप यादों के कारण ही जानते हैं तो आपका शरीर धेर सारी यादों का भंडार है और वो हर समय यादें इकठी करते रहता है अगर आप यहां से यहां तक चलें तो पचास अलग-अलग तरह की हलकी महके होंगे हो सकता है कि आप उस पर ध्यान न दें मगर शरीर उसे इकठा भी करता है और पहचानता भी है वो लगतार पहचानता रहता है इसलिए आप जानते हैं कि सुगंद क्या है दुरगंद क्या है ये इसकी गंद है आप आवाज गंद वेगर के अलग-अलग पहलूओं को पहचानते हैं क्योंकि ये प्रक्रिया लगतार चलती रहती है तो इस शारेरिक यादाष्ट को इस संस्कृती में पारंप्रिक तौर पर हम रुनानू बंद कहते हैं वो शारेरिक यादाष्ट जो आप बनाते हैं आप जागरुकता के साथ अपनी शारेरिक यादाष्ट बना सकते हैं या बस धेर सारी यादाष्ट अंदर लेकर धेर सारी शारीरी कुलजन से गुजर सकते हैं तो जहां कहीं भी प्रभाव होता है मुझे पता नहीं कि आपकी पीड़ी में लोग अभी ये चीज़ें जानते हैं या नहीं मगर अभी बैंगलोर में ऐसे लोग मिलेंगे जिन्हें अगर आप नमक देनी की कोशिश करेंगे तो वे उसे नहीं लेंगे वो कहेंगे वहां रख दीजे क्योंकि उन्होंने कई पदार्थों की पहचान कर ली है जो आसानी से आपकी यादाष्ट को लेकर मुझ तक पहुँचा सकते हैं अगर मैं वो चीज ले लूँ, मुझे वो यादाश्त नहीं चाहिए। यही वज़े है कि आम तोर पर इस संस्क्रीती में एक दूसरे को छूना, हाथ मिलाना ऐसी चीजों से परहिज किया जाता है। हम अपनी ही दोनों हतेलिया मिलाकर नमस्कार करते हैं, क्योंकि हम यादाश्त नहीं कठी करना चाहते, क्योंकि अगर मैं इसे बस चूता हूँ, तो ये इसे भी याद रखता है। इसे रुनानू बंद कहते हैं। जब यौन संबंद बनते हैं, या ऐसी कोई अंतरंगता होती है, जिसमें विचार, भावनाएं और शरीर शामिल हो, तो आपके शरीर में जो यादाश्त रह जाती है, वो बहुत बड़ी मात्रा में होती है। इसलिए कहा गया है कि आपको इसे जितना हो सके उतना सरल रखना चाहिए। कुछ दूसरे पहलू हैं जहां कुछ तांतरिक प्रक्रियाओं में ऐसी चीजें होती हैं, वे सालों तक खुद को तयार करते हैं, ताकि शरीर से इतनी दूरी बना ली जाए, कि शरीर कहीं से कोई यादाश न उठा पाए। इसे एक साधना की तरह किया जाता है, बेलगाम संभोग की तरह नहीं। तो सवाल नैतिकता का नहीं है, सवाल ये है कि आप अपने जीवन में अपने साथ क्या करना चाहते हैं। अगर आप इस तरह जीना चाहते हैं, कि आपके जीवन में आपकी भीतरी बुद्धी सबसे प्रबल चीज हो, आपका भौतिक शरीर नहीं, तो आपको शरीर की यादाश्ट को जितना हो सके, उतना सरल रखना चाहिए. इसलिए साधा भोजन, लोग बिल्कुल साधा भोजन करते हैं, अब भी मैं दिन में एक बार भोजन करता हूँ, और भोजन में सिर्फ एक चीज खाता हूँ, दस नहीं, मैं वो चीज़ें दूसरे दिन खा लूँगा, मगर आज मैं सिर्फ एक चीज खाऊंगा, क्योंकि काफ आप आजमा कर देखिए, सिर्फ मेरे कहने पर मत जाएए, खास कर जब आपकी परिक्षा का समय आता है, साधा भोजन कीजिए और देखिए कि उससे कितना फर्क पड़ता है, आपकी बुद्धी कैसे काम करती है, आप कितना सतर्क रहते हैं, सब कुछ, तो आप खुद को क्या बनाना चाहते हैं, आप खुद को एक sexual supernova बनाना चाहते हैं या, कुछ लोगों का ऐसा इरादा हो सकता है, ये उनके उपर है, मगर आप अपने जीवन के साथ क्या करना चाहते हैं, ये आपको तै करना होगा, अगर आपने ये तै किया है, तो ये बहूत महत्वपूर्ण है कि आप अंजाने में भारी मात्रा में यादे ना इकटी करें क्योंकि बाद में आप देखेंगे कि आपके लिए शान्त और खुश रहना बहुत मुश्किल होगा चाहे कुछ भी अच्छा हो रहा हो क्योंकि शरीर में उल्जन भरी यादे मौजूद हैं जब इसी प्रकृती का कुछ और आता है तो शरीर में उल्जन भरी उथल पुथल होने लगती है शायद आपके दिमाग में ये ना है ये सिर्फ शारेरिक रूप से होता रहेगा तो ये चुनाव आपको करना है ये नैतिकता का सवाल नहीं है ये सवाल है समझदारी से जीने का